समझते हैं क्या है सार्वजनिक उपक्रम समिति। इसको अंग्रेजी में बोलेंगे Committee on Public Undertakings. शुरुआत करते हैं। हम क्या डिस्कस कर रहे हैं? संसद की जो स्थायी वित्तीय समितियां हैं, ठीक है। तो कौन-कौन सी हैं? एक है लोक लेखा समिति, दूसरी है प्राक्कलन समिति और तीसरी होती है सार्वजनिक उपक्रम समिति। लोक लेखा समिति और प्राक्कलन समिति के बारे में मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूं। आज हम डिस्कस करेंगे सार्वजनिक उपक्रम समिति। इन तीनों कमेटी के बारे में बता दें, ये संसद से जुड़ी हुई है, स्थायी समितियां हैं, यानी हर साल ये गठित की जाती हैं। साथ में कैसी हैं? वित्तीय, यानी पैसों से जुड़ा जो कहते हैं ना जानकारी होती है, जो रिसर्च होती है, वो काम ये करती हैं, ठीक है। ये दो आर्टिकल हैं, एक अनुच्छेद 105 और अनुच्छेद 118, इनका प्रयोग करके ये समितियां गठित की गई हैं। अनुच्छेद 105 बताता है संसद सदस्यों के विशेषाधिकार से जुड़ा हुआ है, जबकि अनुच्छेद 118 जुड़ा हुआ है कि जो संसद की जो प्रक्रिया है वह का संचालन है, उससे नियम बनाने का जो अधिकार मिलता है संसद को ही, ठीक है ना। ये इन दो आर्टिकल्स का प्रयोग करके ही ये समितियां सामने आती हैं। आगे समझते हैं लोक उपक्रम समिति, या इसे को ही बोलते हैं सार्वजनिक उपक्रम समिति। लोक उपक्रम किसे कहते हैं? जो पब्लिक सेक्टर की जो कंपनी है, ठीक है ना, जैसे कौन सी है, कोल इंडिया हो गई या फिर ओएनजीसी हो गई, डीआरडीओ हो गई, तो ये क्या है, सरकारी कंपनियां हैं। तो इन ये भी कुछ व्यापार करती होंगी, पैसे कमाती होंगी, तो इनकी जो जांच है वो कौन करेगा? जो इनके मालिक हैं। मालिक कौन है? देश की जनता है, और देश की जनता के प्रतिनिधि कौन है? हमारे संसद के सदस्य हैं, तो वही ये जांच करने वाले हैं, ठीक है। इस समिति का गठन पहली बार 1964 में, 1964 में हुआ था, वो भी कृष्ण मेनन समिति के सुझाव पर। जो नेहरू के बगल में खड़े हैं यही हैं कृष्ण मेनन, ठीक है। आगे समझते हैं अब हम इसके बारे में थोड़ा डिटेल। कुल सदस्य इसमें कितने होते हैं? 22, इसमें लोकसभा से आते हैं 15 तथा राज्यसभा से आते हैं 7। तो ये कैसी समिति हो गई? संयुक्त समिति, ज्वाइंट कमेटी है लोकसभा और राज्यसभा की। ओके, आगे जो बाकी डिटेल सेम ही होती है, जैसे इनके जो सदस्यों का चुनाव होता है वो कैसे होता है? हर साल होता है, वो भी एकल संक्रमणीय मत पद्धति व आनुपातिक प्रतिनिधित्व के सिद्धांत के अनुसार होता है, ठीक है, जिससे कि जितने भी दलों के सदस्य होते हैं संसद में उसके अनुसार यहाँ पर उनका चुनाव हो जाता है। हर एक पार्टी के मेंबर्स यहाँ पर लगभग शामिल हो जाते हैं। लोक उपक्रम समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है, वो भी ये जो 22 सदस्य हैं इन्हीं में से हो जाती है। समिति का कार्यकाल एक साल होता है, लेकिन हर साल यह फिर से गठित होती है, ठीक है। तो तीन चीजें आप कंफर्म कर लो। आगे अगली इंफॉर्मेशन है कि अन्य समितियों के समान सामान लिखा हुआ है, इस समिति में भी कोई मंत्री सदस्य नहीं हो सकता है, क्योंकि मंत्री ही तो सरकार चला रहे हैं, यानी कि लोक उपक्रम भी कोई ना कोई मंत्री की जिम्मेदारी होगी, इस वजह से कोई मंत्री इसका सदस्य नहीं होता है। अगर मान लो कोई इस समिति का सदस्य है, बाद में वो मंत्री बन जाता है, तो उसकी सदस्य, उसकी जो सदस्यता है ठीक उसी समय समाप्त हो जाएगी। इसके जो प्रमुख कार्य क्या है, जैसे भारतीय जीवन बीमा निगम है, खाद्य निगम है, जो और भी जो सरकारी कंपनी है, इनकी रिपोर्टों की, इनकी लेखों की जांच करना, ठीक है ना। कहीं कोई करप्शन तो नहीं हो रहा है, अगर किसी कंपनी में नुकसान हो रहा है तो क्यों हो रहा है, कहीं जो लेखा जोखा तैयार किया गया है उसमें कोई गड़बड़ी तो नहीं है, इस तरीके की जो भी जानकारी है वो सामने आ जाती है। इसके अलावा चूंकि लोक उपक्रम के संबंध में सीएजी भी जांच करता है, ठीक है ना, तो उसकी रिपोर्ट की भी ये जांच ध्यान देता है। इसके अलावा और भी जो सरकारी कंपनियां होती हैं, ठीक है ना, उनके लेखों की भी जांच करता है। तो यहाँ पर क्या है, ये जो लोक उपक्रम समिति है बेसिकली जो सरकारी कंपनियां हैं उनके लेखों की, उनकी रिपोर्टों की जांच करती है, ठीक है ना। बाद में सदन में वो रिपोर्ट रखी जाती है जिससे कि देश को पता चल सके कि जो भारत सरकारी कंपनियां हैं किस हालात में है, काम कर रही हैं और क्या उनकी अच्छाई है और क्या बुराई है, नुकसान में है, फ़ायदे में है, भ्रष्टाचार हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये सारी की सारी जानकारी संसद के माध्यम से देश के सामने आ जाती है, ठीक है। तो ये था हमारा लोक उपक्रम समिति। बताइएगा कि आपको हमारा कंटेंट कैसा लगा और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। Thank you.